Jai Hind. आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे वेब स्लिंग। वेब स्लिंग को अलग अलग नाम से जानते हैं, जैसे कि बेल्ट स्लिंग या patta भी कहा जाता है। ये आम भाषा है, लेकिन इसका जो एक्चुअल नेम है वेब स्लिंग ही कहा जाता है। वेब स्लिंग का लोड कैलकुलेशन बहुत ही आसान है, यानी कि आपको कोई पेन या कॉपी लेने की ज़रूरत नहीं है, आप केवल इसे समझ के ही उसका लोड कैलकुलेट कर सकते हैं। इसका सेफ वर्किंग लोड जो होता है ये तीन प्रकार से कैलकुलेट किया जाता है। जो वेब स्लिंग होता है बहुत सारे कलर में अवेलेबल है, तो इनके जो कलर होते हैं वो कलर के हिसाब से ही आप पता कर सकते हैं कि ये कितना टन कैपेसिटी उठा सकता है। ये जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं कि सबसे हल्के लोड के लिए जो आता है वो वायलेट कलर का आता है, जिसका लोड कैपेसिटी जो होता है एक टन का होता है। सेकंड में ग्रीन कलर में आता है और इसका जो कैपेसिटी होता है दो टन, ओके। और थर्ड में येलो कलर का आता है जिसका कैपेसिटी तीन टन होता है। फोर्थ में आता है आपका ग्रे कलर जिसका कैपेसिटी होता है चार टन, और उसके बाद फिर रेड कलर में आता है जिसका कैपेसिटी पाँच टन होता है, और ब्राउन कलर में जो आता है जो patta उसका छः टन होता है, और ब्लू कलर में उसका कैपेसिटी आठ टन होता है, और ऑरेंज कलर में जो आता है उसका कैपेसिटी दस टन होता है। तो हमने पहला जो तरीका अपनाया था केवल कलर से, कि कलर से ही समझ जाए कि इस पट्टे की यानी कि इस वेब स्लिंग का कितनी कैपेसिटी है लोड उठाने की, ठीक है। अब सेकंड में सेकंड जो तरीका है, जो दूसरा तरीका है, उसको हम कैसे जानें, उसको जानने की क्या आवश्यकता है। जब हमने ये जान लिया फिर भी, तो वो तब आवश्यकता पड़ता है जब आप मान लें कि अब यूज कर रहे हैं, बहुत दिन पुराना हो गया आपका बेल्ट, तो उसमें क्या है कि कलर आपको समझ में शायद ना आए या बहुत दिन यूज करने के बाद घिस जाता है, तो घिसने के बाद थोड़ा सा कलर में चेंजेज आ जाता है, पुराना हो धूप में रहने से या फिर कैसे भी रखने से ये थोड़ा कलर इसका चेंज हो जाता है। तो वैसे में दूसरा तरीका का इस्तेमाल आप कर सकते हैं और दूसरे तरीके का इस्तेमाल करके आप उसके लोड कैलकुलेट कर सकते हैं। जो, जो दूसरा तरीका है बेल्ट की चौड़ाई से। अब हमें कलर से कोई मतलब नहीं है, अब सीधा बेल्ट को हम चौड़ाई माप लेंगे और चौड़ाई माप के उसका लोड कैपेसिटी जो है लोड कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो एक टन का जो कैपेसिटी, एक टन कैपेसिटी का जो बेल्ट होगा, जो स्लिंग होगा, उसका जो चौड़ाई होगा थर्टी एम एम यानी कि थर्टी मिलीमीटर होगा इसकी चौड़ाई होगा। और दो टन का होगा उसका फिफ्टी एम एम होगा, तीन टन का होगा उसका पचहत्तर एम एम होगा, चार टन का जो होगा वो हंड्रेड एम एम का होगा, पाँच टन का होगा वन ट्वेंटी फाइव एम एम होगा, और छः टन का होगा वो डेढ़ सौ एम एम होगा, आठ टन का जो होगा वो दो सौ एम एम का होगा, और लास्ट में जो दस टन कैपेसिटी का जो बेल्ट होगा उसकी चौड़ाई जो होगा ढाई सौ एम एम होगा, ठीक है।
यानी कि लगभग 10 इंच के करीब होगा ये जो 10 टन कैपेसिटी का लोड होगा। तो सेकंड तरीका में क्या आपने सीखा? सेकंड तरीका में आपने सीखा कि बेल्ट की चौड़ाई को अगर हम माप लें तो उससे भी पता कर सकते हैं कि इसकी जो लोड लोड कैपेसिटी है कितनी है। चलिए अब थर्ड में चलते हैं। थर्ड तरीका थर्ड तरीका भी बहुत आसान है। इसको जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि पीले कलर का बेल्ट है जिस पर तीन धागे की लाइन दिख रही है, ठीक है, जो कि काले कलर का है। कलर के हिसाब से उस पर कितनी लाइनिंग है उससे अब पता करना है हमें। तो इस पर तीन धारियां हैं, इसका मतलब है कि इस पट्टे की जो कैपेसिटी है, यानी कि इस वेब स्लिंग का जो कैपेसिटी है वो तीन टन का है, ठीक है। और इसी प्रकार इसी प्रकार से और सब जो पट्टे होते हैं, जैसे एक टन में होगा तो एक लाइन होगा, दो टन में होगा तो उसमें दो लाइन होगा, और इसी के अकॉर्डिंग जो दस टन का होगा उसमें दस लाइन होगा, यानी कि दस जो धागे की जो लाइन होगा वो होगा दस लाइन उसमें, यानी कि बेल्ट पे दस धारियां होगा। तो उससे आप समझ सकते हैं कि ये दस टन वेट उठाने की कैपेसिटी है। ओके, ये तीन तरीका जो आपने देखा अभी वेब स्लिंग का लोड कैपेसिटी कैलकुलेट करने के लिए, लेकिन इसमें एक ध्यान देने वाली बात क्या है कि आप हमेशा इस पर ध्यान रखें कि ये तरीका जो है केवल वर्टिकल कंडीशन में लागू होता है, यानी वर्टिकल यानी कि लंबवत, यानी कि बिल्कुल ऐसे एंगल में 90 डिग्री एंगल में आप अगर आप यूज कर रहे हैं उस सीलिंग का, तो वैसे कंडीशन के लिए ये कैलकुलेशन आप वहाँ पर बेझिझक यूज कर सकते हैं। लेकिन यदि आप ज़्यादा वेट हैंडलिंग कर रहे हैं, ज़्यादा वेट को शिफ्टिंग कर रहे हैं, तो उसमें क्या होता है कि दो तीन, दो या फिर दो से चार सीलिंग का यूज किया जाता है। जब चार सीलिंग को यूज करने के बाद उसमें क्या होता है कि एक एंगल क्रिएट होता है, यानी कि एक एंगल बन जाता है, ठीक है। तो वैसे एंगल में क्या होता है कि इस फार्मूला को वहाँ पर यूज नहीं कर सकते, उसके लिए एक अलग फार्मूला होता है, क्योंकि उस पट्टे में क्या होता है उसमें बेल्ट स्ट्रेस हो जाता है, बेल्ट का अलग टेंशन होता है, उसमें अलग फार्मूला यूज होता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस टाइप के वीडियो मैं हमेशा आपके लिए बनाता रहता हूँ। दोस्तों में शेयर कर सकते हैं वीडियो। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Jai Hind.